क्या राम मंदिर के अंदर निहंग सिंहों की हिस्सेदारी होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? इतिहास में दर्ज तथ्यों के आधार पर बात होनी चाहिए, यह आप सबको पता है। नमस्कार भाई दोस्तों, आपका अपना Deepak Fauji, official Deepak Fauji YouTube channel, आपका अपना यूट्यूब चैनल है। इसके ऊपर ऐतिहासिक जानकारी दी जाएगी और तथ्यों के आधार पर बात की जाएगी। जो साथी नया जुड़ता है वो चैनल को सब्सक्राइब करे और बेल आइकन को दबाए। वीडियो को शेयर करने की जिम्मेवारी आपकी है और सच्चाई दिखाने की और बताने की जिम्मेवारी हमारी है। आप सबको पता है, जो आप हिंदू सनातन हिंदू धर्म बोलते हो, उसकी रक्षा के लिए गुरुओं ने भी कुर्बानियां दी हैं, उनके बच्चों ने भी कुर्बानियां दी हैं, सिखों ने भी कुर्बानियां दी, देश की आज़ादी में भी इनका बहुत बड़ा योगदान है, ये भी आप सबको पता है। उसके बाद आज़ादी के बाद की बात करते हैं, बहुत सालों के बाद राम मंदिर का जिक्र उठता है, उसके नाम पर हजारों करोड़ का चंदा इकट्ठा किया जाता है और चंदे को गबन कर लिया जाता है। उसके बाद फिर राम मंदिर का जिक्र होता है, फिर चंदा इकट्ठा होता है। ये सबको पता है, सनातनी हिंदुओं के आराध्य देव हैं राम। अब राम को, रामचंद्र को, श्री राम को, वो आपकी मर्जी है। राम का नाम गांव में तकरीबन हर बुजुर्ग लेता है। ये एक ऐतिहासिक जानकारी है भाई। आप ये बताओ, राम मंदिर के नाम पर सबसे पहली एफआईआर किसके नाम पर दर्ज हुई थी? जिसने सबसे पहले राम मंदिर के लिए कुछ किया होगा उसकी हिस्सेदारी होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, ये आप कमेंट करके बताना। राम मंदिर के नाम पर सबसे पहली एफआईआर जो है इतिहास के अंदर दर्ज है, इतिहास के अंदर दर्ज है और अंग्रेजों ने की थी। 30 नवंबर अठारह सौ अट्ठावन में अयोध्या के अंदर पहली एफआईआर दर्ज हुई थी सिखों के ऊपर। 30 नवंबर अठारह सौ अट्ठावन में अंग्रेजों का राज था तब, सिखों के ऊपर पहली एफआईआर दर्ज हुई थी। उस एफआईआर के अंदर क्या लिखा हुआ है? रिपोर्ट में लिखा है निहंग सिंह बाबरी ढांचे में घुस गए हैं और राम नाम के साथ हवन कर रहे हैं। एफआईआर के अंदर लिखा हुआ है। एफआईआर आप लोग चेक करना, एफआईआर चेक करना आपका काम है। आज सिख पंथ को हिंदू धर्म से अलग करके देखने वाले कट्टरपंथियों को जानना चाहिए कि राम मंदिर के लिए पहली एफआईआर हिंदुओं के विरुद्ध नहीं, सिखों के विरुद्ध हुई है। और सिख सनातनी हिंदू धर्म में सिख संस्कृति के अभिन्न धर्म रक्षक कहलाते हैं, हिंदू धर्म के धर्म रक्षक योद्धा कहलाते हैं निहंग सिंह। निहंग सिंह जो कि एक मस्त मोल्ला जिंदगी जीते हैं, जिनको किसी उससे वो मांगे भी नहीं सा ना उन्होंने आज तक ये बात बोली है, आज तक कभी उन्होंने जिक्र भी किया हो तो बता दो। लेकिन राम के नाम पर सरकार बनाना, मंदिर के नाम पर चंदा लेना कौन करता है, ये आप सबके सामने है। हर एक झूठ, हर एक फरेब आपके सामने आ जाता है, लेकिन पता नहीं आपने कौन सा चूर्ण सूंघा हुआ है, आपकी आंखें खुल ही नहीं पा रही हैं, खुल नहीं पा रही आपकी आंखें। क्यों नहीं खुल पा रही? आज वही निहंग सिंह mohali के अंदर मोर्चा लगा के बैठे हैं। हाँ भाई, जो अपने आप को सनातनी हिंदू कहते हैं, ये मेरे को नहीं पता आप मेरे को हिंदू मानते हो या नहीं मानते, नहीं पता इस बारे में, ठीक है। लेकिन हम अपने दादा खेड़ा को भी मानते हैं, अकाल पुरख को भी मानते हैं, निहंग सिंह अकाल पुरख को मानते हैं, लेकिन हिंदू धर्म रक्षक योद्धा कहलाते हैं। वही निहंग सिंह mohali के अंदर मोर्चा लगा रहे हैं। तो क्या सनातनी हिंदुओं, आपका फर्ज बनता है नहीं बनता है? या तो फिर आप है ना ये राम मंदिर राम मंदिर करना छोड़ दो। अगर राम मंदिर राम मंदिर कर रहे हो तो आपको ना सबसे पहले mohali मोर्चे के अंदर पहुंचना चाहिए। mohali मोर्चे के अंदर उन निहंग सिंहों का एहसान उतारना चाहिए जिनके ऊपर पहली एफआईआर दर्ज हुई थी राम मंदिर के नाम पर। बाबरी ढांचा जो ढाणे की जो 1980 की वो दिखा रहे हैं ना आप, 80 की, 84 की, 86 की दिखा रहे हो, वो उससे 30 नवंबर अठारह सौ अट्ठावन की एफआईआर चेक करो एक बार अयोध्या के अंदर, जो अंग्रेजों की लिखी हुई एफआईआर है, उसके अंदर किसका नाम मिलेगा। अगर नाम मिलता है, तुम असली अपने आप को सनातनी हिंदू कह रहे हो या एक बाप की औलाद हो, तो सबसे पहले आपको mohali मोर्चे में जाकर निहंग सिंहों का साथ देना चाहिए, साथ देना चाहिए जो बंदी सिंहों की रिहाई के लिए मोर्चा लगा के बैठे हैं। आगे आप लोगों की मर्जी है, आपको सच्चाई बता दी, सच्चाई का आईना दिखा दिया है। अब आप लोग क्या करते हो क्या नहीं करते, आपका काम है सबसे पहले फैक्ट चेक करने का। आपको अयोध्या के अंदर जाकर वो एफआईआर देखनी चाहिए जो अंग्रेजों ने दर्ज की थी कि वह राम मंदिर के नाम पर पहली एफआईआर किसके नाम पर दर्ज हुई थी। चेक करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। अब आप सभी साथी कमेंट करके जरूर बता देना, कमेंट करके बता देना कि आपका क्या इरादा है। जो मैं निहंग सिंहों का जिक्र करता हूं, क्यों जिक्र करता हूं, अब आप बता देना। और हाँ, जो ये नकली है ना, जो नकली कमेंट करते रहते नकली आईडी बना के, थोड़े दूर ही रहा करो, तुम्हारे को तकलीफें और ज्यादा बढ़ाने वाले हैं। ऐसे ऐसे फैक्ट, ऐसी ऐसी जानकारियां मिलेंगी आपको कि आप ना याद रखोगे, उछलोगे, तुम उछलोगे। सच्चाई के साथ बात करने सीखो, तथ्यों के साथ बात करना सीखो, तब बात का मजा होता है और बात के अंदर दम भी होता है। सभी साथियों को राम राम, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाना। Official Deepak Foji YouTube channel आपका अपना चैनल है। mohali मोर्चा फतेह होगा, अब आपके पास मौका है कि अपना योगदान दे लो। जो किसानों को गालियां दे रही थी ना तुम्हारी एक्टरनी, वो अपनी माँ के फोटो डाल रही कि मेरी माँ भी किसान है। कहीं ऐसा ना हो कि तुम बाद में पछताओ, पछताओगे बाद में। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। और निहंग सिंहों का एहसान उतारने का मौका सभी के पास, ये बता दिया आपको।